एससी से जड़ोई सारी न्यूज और फ्री ओनलाइन कोचिंग के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुचने के लिए और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन टॉपिक्स के बारे में जो हमारे एक्जाम पॉइंटर्न है और जैसा भी पिसले दुनों में पूछा गया है एक्जाम को तो मैं उसी तरह से जितने मैंने टॉपिक मैंने लगबग देखी रागी साथव की बुक्स से मैंने छा इस वीडियो को पूरा दिखेगा अगर आप इस वीडियो मैं जितरे भी में टॉपिक बता रहा हूं उसकी वो सारी सीजे कर लेते हैं तो यकीन मानिये कि आपका लगबग लगबग 70-80% टॉपिक तो कवर हो जाएगा अगर आप सिर्फ इसको कर लेते हैं चाह आपको सबसे पहले सब्सक्याओ कफ़शा लीیا इन सबसे सबसे कम में इंप्लां पावर फार्मले शील इंदर डेंewाले कोसे दें हाते इनके अंदर दे को सबसे इंप्लान पूछा जाता वह यह जाता है उनका क्यित इंक इंका फर्म्लोय हुते है टिधर 12 मैं अपको रप्तार रहा आपको पावर वाले कrousहने कर लिए फाइब रूट होगा जिसमें वाले इसे अपको देख लिए प्लस में तहरे प्लस में मारिनस में भी होंगे इसलिए मैंने आपको बताया है और आप यह कर लिजी को कि पूछा जाता है ठीक है उसके देखिए जो आते हैं algebraic identities देखिए algebra कि अगर हम बात कर रहे हैं तो जो identities ही हैं वो बस आप identities याद कर लिजी ठीक है आपको करना है कहा दी कि a plus b वाली a minus b a square minus b square a plus b का whole cube और यह वाली सबसे important है ठीक है यह जो मैंने नीचे लिखी है यह वाली सबसे important है a plus b plus c का whole square plus aq plus bq plus cq minus 3abc value जो आपकी identities है उनको तो याद कर लिए है सीदी सीदी कौसन आते हैं और अगर यह भी आपको याद ना हो ना तो यह की algebra में तो सबसे भड़िया method है आपको क्या करना है आपको सीधे value पूट करकर लिए कि अगर मैं x की value पूट कर रहा हूं या y की value पूट कर रहा हूं ठीक है तो उसमें कैसे हैं हमसे solve कर सकते हैं ठीक है कोसिस करिएगा कि X कि या किसी भी वैल्यू की A दे रखाओ तो A की हम वैल्यू पूट करके 0,1 किसी तरह पूट करके हमारा अंसर आ जाए अगर नहीं भी आता है तो आपको क्या करना है option से चेक कर लेना है अगर आपको identity जयाद नहीं आ रही है तो आपका एकाम बन जाएगा उसके लावत देखिए यह सबसे most important है सबसे most important मतलब यह हर एक्जाम में पूछा ही जा रहा है ठीक है कि X plus 1 by X अगर A है तो X square plus 1 by X square कितना होगा अगर power 6 कर देंगे हम ठीक है तो क्या होगा ऐसे करके कई सारे कोशन आ रहे है पावर 8 कर देंगे तो क्या होगा तो यह से पूछा जा रहा है ठीक है इसमें देखिए फॉर्मले है आपको किसी भी notes में किसी भी book में मिल जाएंगे तो आप वहां से देख लिजेगा ठीक है सारे notes आपको provide करा दिये जाएंगे और मैंने इनके उपर एक video भी बना रखे है पहले से algebra के उपर ठीक है तो आप जाके देख सकते हैं नहीं तो आप किसी भी और channel की नहीं तो आप notes हैं आप उनको देख लिजेगा उसमें सारे formula मिल जाएंगे book में भी मिल जाएंगे ठीक ह यह सारे formula हैं देखिए फिर minus वाला formula होगा आपका कि अगर x minus 1 upon x हो और x plus square हो यह पूछाओ को symbol change हो गया हो तब क्या करना है ठीक है और साथ ही साथ प्यूश आपको अगर value कम करने हैं कि x के पार 4 दे रहां और में x के बढ़ं का ठीक हो अ को इस पूरे को भी माल लेंगे ठीक है और फिर क्या कर देंगे वही बी का स्क्वेर माइनस टू अगर इसका इसको वह पूछ ले जाता है पावर फाइब में पूछ लिया जाता है ठीक है और देखिए टिगनोमेट्री के लिए मैं आपको कोई फॉर्मला नहीं बताऊंगा तो यह लगबग दस नंबर आपके कंटेंड करता है इसमें आपको क्या करना है डेखिए सबसे बहुत हैं बहुत करें काट वाले फॉर्मले हैं ठीक है कोट वाले नहीं है तो आपको वीडियो मिल जाएंगी मैं आपको एक को बता दूंगा आप उसको देख लिएगा तो आपको क्या करना है सबसे पर लो इप निक रिए की वैल्यु पूट करने है तो सारी डिग्री की वैल्यु पूट करने सारी पर यादनिते हैं ? है सब कर दो है सद्बिखे, क्या यह प्लस प्लस, सब क कर लोगा है पर मैन चाइश यह आपको यहाद ही तो पता इनको sign or cost में change कर लिजेगा और फिर in attempt किजेगा ठीक है तो देखी और third point यह है कि आपको हमेसा यही try करना है कि आपका जो answer है वो value put करने पर आ जाए अगर नहीं आता है उसके बाद यह आपको try करना है कोई और method उसके देखी height and distance है तो height and distance में आपको यह कुछ चीज या फिर यह distance या फिर यह distance या फिर यह head पूस्ती जाएगी यहां पर कोई angle होगा यहां भी कोई angle होगा तो इस तरह का question आएगा plus देखी एक building होगी वो एक building से दूसरी building की छट पर देख रहा है और अगर वो नीचे की तरफ देखे तो इतना angle बनेगा और उपर इतना angle बन बनेगा और किसी angle पर वापस उसी point को देख रहा है तो कितने दूरी वो चला ठीक है ऐसे question आएंगे इससे जादा नहीं आएंगे आप इनको सिफ इन तीन टाइप के question को कर लीजिए आपका height and distance भूरा हो जाएगा ठीक है अब देखिए अब इसके बात आता जो second most important है वो है उनको कर लीजिए चाय और basic जो formula है चाय वो circle का हो triangle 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 के अंदर ठीक है इन center आपका ortho center circum center यह सतरी के जितने भी आपके triangle है वो कर लीजिए centroid हो आपका centroid भी कर लीजिए साथी साथ आपके cube, cuboid, polygon, cylinder ठीक है आपका sphere जितने भी आपके formula है mensuration में तो सिर्f formula ही कर लीजिए आपका काम हो जाएगा ठीक है तो mensuration के video मिल जाएगी ने तो आपको PDF मिल जाएगी सारे formula की एक वो ले लीजिए और सारे formula एक बार देख लीजिए ठीक है और देखे इस triangle तो आप कर लीजिए ठीक है को कि centroid से इंटर circum center से बहुत को सनाते है ठीक है यह सारे points तो important अब बात आती है उन points की जो मैंने mention ही नहीं किये उस में देखिए अगर मैं बात करूँ सबसे पहले है जो मैंने mention नहीं किये तो सबसे पहले मैं बात करूंगा profit and loss की profit and loss के बहुत easy question आ रहे है ठीक है और एक ही question आता है दो question आता है इस स्यादा नहीं आते ठीक है तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है वो तो आप easy से कर लेंगे फिर उसके बाद देखिए आपका ratio in proportion हुआ आपका CISI हुआ CISI में डिफरेंस वाला है वो आप जरू देखिले जगा ठीक है इस तरह के देखिए बहुत ही छोटे छोटे चोटे टॉपिक आ रहे हैं पर यह मैंने सिर्फ वो टॉपिक लिए जो आपको थोड़ा टिपकल भी लगते हैं और आपको सबसे ज़दा time consuming भी ह इन सारे टॉपिक को आप अगर कर लेते हैं जो मैंने आपको दिखाए हैं तो यह 50% टॉपिक है जो मैंने इसमें मैंने किये हैं और बाकी के जो 50% मैंने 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 किये क्योंकि वो इतने important नहीं होते हैं आप easily उने कर लेते हैं बहुत easy question आते हो ओपर ठीक है चाहिए एक इक question हो रहे थे कि time and distance के question आता जो train वाला आता है ठीक है train वाला और train के अंदर बुलट वाला question होता है ठीक है एक बुलट चलाए और बुलट का sound इतनी देर बात सुनाए दिया तो वो question है वो मैं आपको अलगसे वीडियो में बताऊंगा ठीक है train और बुलट वाला ठीक है इंतजार करेंगे मैं आज इसको एक question बता दूगा आपको और साथ ही साथ देखे टिगनोमेट्री के top 10 question मैं वो भी लेकर आने वाला हूँ ठीक है तो मैं हर topic के top 10 की top 10 most difficult question कटिन जो question है आपके टिगनोमेट्री के हुए या फिर आपके जो इस तरह के पूछे जा रहे हैं इसी साल के उठाओंगा यह नहीं कि पछले सालों में जो इसी साल में पूछे गया है पांस तारीक से लेकर 12 तारीक जो भी सवाल पूछे गया है उनमें जो subject 10 cut in सवाल होंगे उनको उठाओंगा ठीक है और आपको solve करके बताओंगा एकदम shortcut method में और साथ ही साथ देखे अ इन वाली सिफ्टाओं के लिए ठीक है तीन चार दिन में आप क्या कर सकते हैं दो दिन में सिर्फ आप इतना ही कर सकते हैं साधा नहीं कर भाएगे को को और भी subject आपको करने है ठीक है तो आई होब कि आपको यूडियो पसंद आए होगी अगर पसंद आई है तो यार प्ले